T20 विश्यकप में भारतिय टीम के निराशा जनक प्रदर्शन के बाद उनसके प्रदर्शन की समीक्षा की जा रही है। उन कारणों को ढूंड़ा जा रहा है जिसकी वज़ा से भारतिय टीम का प्रदर्शन आशा नरूप नहीं रहा बलकि यूं कहें कि निराशा जनक रहा नमस्कार आप देख रहें नियूस बाइसकोप और मैं हूरा की श्रंजन T20 विश़कप में भारतिय टीम के प्रदर्शन से सारे देश्वासी दुखी हैं और हो भी क्यों नहीं जिस टीम से इतना विश्वास हो उस टीम पर कि वो विश़कप जीत कर लाईगी वो जब खराब प्रदर्शन करती है तो दुख तो होता ही है अब उन कारणों को ढूंडा जा रहा है कि आखिर क्यों भारतिय टीम का प्रदर्शन इतना खराब रहा इस विश्वकप में इसमें से एक कारण जो है वो वर्कलोड मैनेजमेंट को बताया जा रहा है अब ये workload management जो है वो भारती क्रिकेट के लिए mismanagement कैसे साबित हुआ ये बताने की आपको कोशिश करूँगा महान सुनिल गावसकर ने भी कहा है कि जब आप देश के लिए खेलते हैं तो ये workload क्या होता है और बिल्कुल सही कहा है उन्होंने अगर आप खेल रहे हैं तो फिर किस बात का workload आपको उसके अनुसार तयार होना ही पड़ेगा और आपको अब कहना पड़ेगा कि जो workload का load है न वो भारती क्रिकेट सह नहीं पा रहा उस भार को भारती ये क्रिकेट उठा नहीं पा रहा workload के load को और अब वो कराह रहा है अब देखिए अगर हम बात करें तो हम अकसर देखते हैं कि समय समय पर खिलाडी रिस्क लेते रहते हैं अगर पिछले एक साल की हम बात करें एक डेड़ साल की तो मुझे लगता है अनेकों ऐसे अवसर आये होंगे मुझे लगता है कम से कम 50 प्रतिशत आप क्या सकते हैं Almost कि जब भारत के टॉप खिलाडी जैसे रोहित शर्मा, विराट कोली, जस्प्रेट बुमरा जैसे खिलाडी जो है वो भारत के लिए नहीं खेल रहे होते हैं तो ये आखिर उनको रिस्ट की इतनी जरूरत क्यों पढ़ती हैं तेज गेन बाजों का तो थोड़ा समझ में भी आता है लेकिन बाकियों के लिए वर्कलोड क्यों एक इतनी बड़ी समस्या बन रही है जबकि अब फिटनेस पर इतना काम होता है पहले के जमाने में तो फि देखें तो सारे खिलाडी जो है लगभग सारे मैच खेलते हैं लगभग क्या सारे मैच खेलते हैं 14 मैच तो उन्हें कम से कम खेलना पड़ता है और कोरोना काल को अगर हम छोड़ दें तो ज्यादा तर समय में IPL खेलते वक्त ट्रैवलिंग भी कम नहीं होती एक शहर से IPL के मैच से रिस्ट ले लिया तो आखिर इन सब चीजों पर ध्यान देना होगा कि देश के लिए खेलते वक्त ही वर्कलोड क्यों आड़े आता है और क्यों आपको आराम की जरूरत होती है वर्कलोड कई बार सच में जादा होता है और उस वक्त आराम दिया जाना चाहिए लेकिन ये आराम ये तरीका इतना प्रचलित होता चला गया कि अब खेलाडी ऐसे भी आराम मांग लेते हैं और अब ये जो वर्कलोड मैनेजमेंट के नाम पे जो कुछ हो रहा है न वो बीमारी हो गई है भारतिये क्रकेट के लिए और जब कोई बीमारी हो जाए तो उसका इलाज ढूंड़ना जरूरी होता है अब मैं आपको बताओं कि BCCI के जितने भी खेलाडी हैं जो खेल रहे होते प्रॉमिनिंट प्लेयर्स की मैं बात कर रहा हूँ वो सभी ग्रेडिंग सिस्टम के अंतरगत आते हैं तो उसके अनुसार वो खेलें या न खेलें उनको उतन पैसे मिल जाते हैं मैच के अलावा मैच मनी के अलावा जो है वो उतने पैसे उन्हें मिल जाते हैं अब आप ही बताइए कि जब आप work load management के नाम पर risk लेते हैं तो वो एक तरह कि छुटटी हुई अब अगर आपने भी किसी कुपनी में काम किया होगा तो ये जानते हों के साथ भी है कि अगर आप grading system के अंतरगत हैं, एक निश्चित amount, एक निश्चित पैसा आप लेते हैं, तो फिर आपकी ये जिम्मेदारी है कि आप भारत के लिए सारे match खेलें, until, unless कि आप गायल ना हो जाएं, या खेलने लायक न रहें, लेकिन यहाँ पर खिलाडी ऐसे भी आराम ले लेता है, कि हाँ मैं बहुत ठक गया हूँ, कोई मानसिक रूप से ठक जाता है, कोई शारेरिक रूप से ठक जाता है, और इसके अलावा आप coaching staff की संख्या आप देख लीजिए, उसके बाद खिलाडियों की ये इस्थिति है, अब तो आप ये भी कहते हैं कि अभी मानसिक रूप से भी ठक जाते हैं, शारेरिक रूप से भी ठक जाते हैं, और उसका असर टीम के प्रदर्शन पर पढ़ता है, तो अगर जो खिलाडी rest लेना चाहते हैं, उनसे पहले ही BCCI को ये पूछ लेना चाहिए, कि अगर आप workload के नाम पर rest लेना चाहते हैं, तो आप grading system से बाहर आजाईए, आप जितने match खेलेंगे, आपको उतना पैसा मिलेगा, यकीन मानिये, आपको rest लेने की संख्या कम न हो जाए ना, तो फिर आप कहिएगा, इसके अलावा मैं अगर बात करूँ कि और अगर आपको लगता है, कि हाँ workload की वजह से हमें आराम चाहिए ही तो एक चीज़ BCCI को और करना चाहिए और वो ये करना चाहिए, कि हर format के लिए, मतलब जैसे T20 format, One Day का format और Test का format, तीनों format के लिए अलग-अलग कप्तान नियुक्त कर देना चाहिए, और उस कप्तान की ये जिम्मेदारी होनी चाहिए, कि वो अपने format के होने वाले सारे matches ख खेलेगा Team India के लिए, क्योंकि जब आप format में खेलेंगे तब तो आपको पता होगा न, कि कोई नया खेलाडी आया, उसके खेल का स्तर कैसा है, उसके अंदर क्या quality है, देखिए, क्रिकेट में सिर्फ अपना खेल जानने भर से काम नहीं होता, आपके साथी खेलाडी का क्या है, वो भी समझने की जरूरत होती है, और एक कप्तान के तोर पे तो खास करके, तो जो भी format का कप्तान हो, वो उस format के सारे मैच खेलें, और उसमें जो नये खेलाडिया है, अब होता क्या कि कोई बड़ा खेलाडी रेस्क लिया, किसे नये खेलाडी को मौका मिला, वो स्कोर करता है, फिर जब जो अस्थापित खेलाडी है, वो वापस आता है, वो नया खेलाडी बाहर, चाहे उसने अच्छा प्रदर्शन किया हो, या नहीं किया हो, तो उस खेलाडी की जो अच्छाई है खेल में, क्वालिटी है, या जो मान लीजे उसके अंदर कमी है, उसका इसमें हारने के बाद और 22 के पहले, लेकिन नतीजा क्या निकला, अगर आप 2021 की टीम देखिए, और 2022 की टीम देखिए, तो क्या जादा का फर्क दिखता है, नहीं, तो फिर इनके बीच में जो इतने सारे प्रियोग किये गए, उसका क्या मतलब, उसका कोई मतलब नहीं है, तो इन चीजों को अब देखना चाहिए, और ये BCCI की जिम्मेदारी बनती है, कि वो ये एंशियोर करे कि जो बेस्ट प्लेइंग 11 होगा, वही मैच खेलेगा, और इतना ही नहीं, मैं एक बात और कहना चाहूँगा, कि अब तो कोज को भी रेस्ट की जरूरत पड़ रही ह आप देखेंगे कि राहूल द्रविट अब न्यूजिलेंड दोरे पर नहीं जा रहे हैं, रोहित शर्मा विराट कोली तो नहीं ही होंगे, साथ में आपको राहूल द्रविट भी न्यूजिलेंड नहीं जा रहे हैं, उन्हें भी रेस्ट की जरूरत आन पड़ी है, तो खिलाडियों को पहचान सके, उनकी खूबियों, उनकी कमजोरियों को जान सके और उसी के अनुसार अपनी रणनिती बना सके, तो ये महत्पूर्ण है लेकिन फॉर्मेट चाहे जौन सा भी हो, BCCI को ये सुनिश्यत करना है कि उसमें हमारा best playing 11 ही खेलेगा, जब आपका एक playing 11 खेलता है तो उनका आपस में एक combination बनता है, आपस का तालमेल बढ़ता है, खिलाड़ी एक दूसरे को समझने बूजने लगते हैं हम जानते हैं, भारत बड़ा देश है, अलग-अलग राज्यों से खिलाड़ी आते हैं, तो साथ में खेलने का उतना अनुभाव उनके पास है नहीं है, एक दूसरे की कम्यों और मजबूती को पहचानते है या नहीं, यह नहीं पता, वो साथ में रहकर ही आएगा, इसलिए यह ज़रूरी है कि BCCI इन चीज़ों को इंशियोर करें, और वर्कलोड मैनेजमेंट के नाम पर भारतिय क्रिकेट को मिस मैनेज न करें, अभी के लिए इतना ही इजाज़त दें, नमस्कान